नमस्कार, JyotishIndrani में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ सफल व्यापारी का हाथ में। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया जॉब के बारे में कि आप अच्छे जॉब कैसे ले सकते हैं, एक क्लास का जॉब कैसे ले सकते हैं। तो हर कोई तो जॉब कर नहीं सकता है, किसी को इंटरेस्ट भी नहीं होता है जॉब करने का, है ना, किसी को नौकरी करने का इंटरेस्ट नहीं होता, अपना काम, अपना व्यापार, अपना स्टार्टअप करने का मन करता है। तो हथेली में किस प्रकार से योग देखें कि आप इस और जा सकते हैं, यानी कि सफल व्यापारी बन सकते हैं। इसमें हमको नौ के नौ ग्रह को देखना पड़ेगा। नौ के नौ ग्रह में क्या आते हैं, जैसे आपको शुरू करना है बुध से। यहाँ व्यापार की बात हो रही है तो वहाँ पे हमें बुद्धि की ज़रूरत होगी होगी। व्यापारिक बुद्धि होनी चाहिए हमारी, इंटेलेक्चुअल पावर होना चाहिए हमारे अंदर, इंटेलिजेंसी होनी चाहिए हमारे अंदर, हमारे अंदर करेज होनी चाहिए, यानी कि रिस्क टेकिंग क्वालिटी होनी चाहिए हमारे अंदर, ज्ञान होनी चाहिए, क्या मार्केट में चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, कम्युनिकेशन होना चाहिए, साथ में नेम फेम भी, हमारा नाम होगा, हमारा ब्रांड का नाम होगा तभी तो हम चलेंगे। नाम भी होना चाहिए, धन तो होना ही होना चाहिए, और कभी-कभी बाहर से भी हमें सपोर्ट चाहिए। तो सारा कुछ तो एक ग्रह में तो है नहीं, एक ग्रह को तो बस एक डिपार्टमेंट दिया गया है, तो हर एक डिपार्टमेंट को हमें कवर करना है। तो उसके लिए हमें नौ के नौ ग्रह को देखना पड़ेगा। तो नौ के नौ ग्रह हमारे हाथ में, जैसा कि हमारे पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें पता ही होगा कि हथेली में नौ के नौ ग्रह कहाँ पे पाए जाते हैं, लेकिन मेरे कुछ न्यू व्यूअर्स के लिए मैं आपको बता देती हूँ, एक क्विक रिकैप टाइप में मैं दे देती हूँ कि कौन सा ग्रह कहाँ पे पाया जाता है। देखिए, सबसे पहले हम लोग बुध, आपके लिटिल फिंगर के नीचे का जो एरिया है ना, ये है मरकरी माउंट यानी कि बुध माउंट, और आपके सूर्य फिंगर के नीचे यानी कि रिंग फिंगर के नीचे का जो एरिया है जिसमें कि हम लोग शादी की अंगूठी पहनते हैं ना, रिंग फिंगर, वो रिंग फिंगर के नीचे का एरिया को हम लोग सूर्य माउंट बोलते हैं। कहीं पे आपको अपोलो माउंट भी, आप साउथ इंडियन का बुक अगर कोई रीड कर रहे हैं, कोई साउथ इंडियन, क्योंकि मेरे व्यूअर्स बहुत जगह से हैं, एक जगह से नहीं है, तो मेरे साउथ इंडियन जितने भी व्यूअर्स हैं उनके लिए खास करके आप देखेंगे आपके साइड जो बुक मिलता है उस बुक में अपोलो फिंगर, अपोलो माउंट ऐसा मेंशन किया गया है। अब यहाँ पे ये इसको सैटर्न माउंट बोलते हैं, जिसे कि shani mount बोलते हैं, और इसको जुपिटर फिंगर के नीचे के एरिया को जुपिटर माउंट बोलते हैं। ये चार के चार मुख्य ग्रह एकदम से आगे में बैठे हुए हैं, ठीक है। सबसे ऊपर का पोस्ट देखिए, चारों गद्दी लेके बैठ गए हैं। अब देखिए मंगल, मंगल का दो क्षेत्र हो जाता है, क्योंकि जब तक हमारे अंदर एनर्जी नहीं रहेगा मेंटली फिजिकली, तब तक हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं। एनर्जी की बहुत ही जरूरत होती है, तो एनर्जी के लिए हमें बाहरी मंगल देखना होता है जो कि मेंटली अवेलेबिलिटी को बताता है। क्योंकि इस क्षेत्र का देखिए हर एक चीज का आप कितना ज्यादा लॉजिकल, कितना बारीक से चीजें दिया गया है। क्या है ये मंगल कहाँ है, हमारी जो मेंटली पीस को बताता है, हमारी मेंटली स्थिति को बताता है, हमारे मेंटली कितना शक्ति है, वो एरिया कहाँ है हमारा, बुध और चंद्रमा के बीच। चंद्रमा मन होता है, बुद्धि बुध होता है, उसके बीच में हमारा हिम्मत, शक्ति, एनर्जी, दिमाग वाला बैठा हुआ है, तो यहाँ से ये कंट्रोल करता है, ठीक है। उसके बाद ये हो गया मून माउंट, ये हो गया आउटर मार्स, इसे पॉजिटिव मार्स भी कहीं आपको देखने को मिलेगा, सकारात्मक मंगल भी बोलते हैं इसे। और ये रहा आपका मून यानी कि चंद्रमा, और उसके बाद रहा केतु, उसके बाद क्या आ गया आपका शुक्र। उसके बाद ये जो एरिया है ना, जहाँ से आपका थंब इस तरह से कट होगा, तो ये जो एरिया है, यहाँ का एरिया इंटरनल मंगल बोलते हैं, इसे निगेटिव मार्क्स भी बोलते हैं, ये फिजिकल मार्क्स भी बोलते हैं इसे। और ये हमारे फिजिकली एबिलिटी, हमारे इम्यूनिटी पावर को बताता है। और इसके बाद बीचों बीच जो ये एरिया है ये राहु का है और ये केतु का। नौ के नौ ग्रह यहाँ पे अवस्थित हो गए। अब देखिए ये नौ के नौ ग्रह यहाँ पे होने का मतलब क्या है, अब हमें सफल व्यापारी का योग देखना है। तो सबसे पहले हमें सबसे पहले जो हमारा ध्यान जाना चाहिए वो जाना चाहिए हमारे बुध के माउंट पे, क्योंकि बुध जो होता है वो व्यापार का होता है, बुध जो होता है हमारे कम्युनिकेशन का होता है, हमारे मार्केटिंग स्किल का होता है, हमारे वाणी का होता है। तो अगर आपका बुध का फिंगर, सबसे पहले जिनका भी बुध का फिंगर आपके सूर्य के फिंगर के, इसको कहीं पे आपको फर्स्ट पोर या कहीं पे थर्ड पोर भी बोला जाता है, तो इसको हम लोग फर्स्ट पोर बोलते हैं। तो अगर आपके बुध का फिंगर फर्स्ट पोर तक जाए या फिर ऊपर जाए तो ये सबसे पहला कंडीशन फुलफिल हो रहा है कि बिल्कुल आप व्यापार कर सकते हैं। आपके अंदर वो कैपेसिटी है, लोगों को इम्प्रेस करने का कैपेसिटी है, मतलब जो भी आपको सेल करना है उसको प्रेजेंट करने की कैपेसिटी, यानी कि प्रेजेंटेबल है आप, आपका कम्युनिकेशन अच्छा है, आपका मार्केटिंग स्किल अच्छा है, ये सारे स्किल आपके बहुत अच्छे हैं। तो सबसे पहले आपको बुध का फिंगर चेक करना, ठीक है। तो बुध का फिंगर चलिए ये हो गया। उसके बाद क्या है, ये रेखाएं होनी चाहिए, ये जो खड़ी खड़ी रेखाएं हैं ना, ये रेखाएं तो लगभग जो भी व्यक्ति पब्लिक डीलिंग का काम करते हैं या फिर किसी भी ग्रुप में काम करते हैं या फिर लीडरशिप का काम करते हैं या फिर किसी तरह का नेता अभिनेता, उनके हाथ में तो ये लाइन होनी ही होनी चाहिए। ये लाइन, ये लाइन बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट करता है इन सभी चीज़ों से डील करने के लिए। दूसरी क्राइटेरिया ये होनी चाहिए। तीसरी, आपको बुध का माउंट देखना चाहिए, उभरा हुआ हो बुध का माउंट। आप कंपेयर करना इस तरह से, यहाँ से इस तरह से आप जब तुलना करेंगे ना तो सारे माउंट से कम से कम ये थोड़ा सा उभार तो ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि हमें बुद्धि चाहिए बहुत बड़े लेवल का। मैं सफल व्यापारी बता रही हूँ, ये नहीं कि छोटा मोटा कोई अपने शॉप खोल लिया, नहीं, व्यापार करना है, है ना, ट्रेडिंग करना है, तो ट्रेडिंग करने के लिए हमें उस तरह के दिमाग भी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम कुछ भी किसी तरह का साइन लेके कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पे इस तरह से होना चाहिए। उसके बाद ये लाइन होनी चाहिए, दो तीन चार चलेगा, लेकिन दो से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। अगर ये है और पाम का कलर जो है ना पिंक होना चाहिए। उसके बाद एयर एलिमेंट का हाथ होना चाहिए। अब एयर एलिमेंट का हाथ कैसे हम लोग डिसाइड करेंगे, फिंगर लॉन्ग होनी चाहिए और आपके जो ये पाम स्क्वायरी होनी चाहिए। आप जब देखेंगे, जैसे ये आप पाम देख रहे हैं, ये पाम फिंगर लॉन्ग होनी चाहिए थोड़ी सी और ये स्क्वायरी होनी चाहिए। तो यानी कि आप एयर एलिमेंट के, आप में रिस्क टेकिंग क्वालिटी है, आप एडवेंचरर है, आप क्विक डिसीजन लेते हैं। अब देखिए, अब बिजनेसमैन आप बन रहे हैं और डिसीजन लेने में टाइम लगाएंगे, तब तक तो सामने वाला अपॉर्चुनिटी लेके चला जाएगा ना। तो आपको क्विक डिसीजन लेना है। तो इसके लिए एक चीज़ और आपको ध्यान देना है, आपका थंब, थंब बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि हमारे पाम का जो ना सोल बोला जाता है, आत्मा बोला जाता है हमारे थंब को। जब तक हमारा थंब स्ट्रांग नहीं रहेगा, कितने भी साइन स्ट्रांग हो जाए ना, तो वो डिसीजन हम नहीं ले पाएंगे। किसी भी प्रकार का कोई भी डिसीजन लेने के लिए हमें दूसरे की मदद लेना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या है, थंब एकदम से स्ट्रांग होना चाहिए और खास करके पहला पोरबा बड़ा होना चाहिए, दूसरा पोरबा हल्का छोटा चलेगा, ज़्यादा छोटा नहीं चलेगा।
हल्का छोटा चलेगा, विल पावर होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर कोई व्यापार करता है और एक बार में ही सफल हो जाता है। अगर आप कितने भी सफल व्यापारी का आप देखेंगे तो एक दो बार वो फेल ज़रूर होता है, असफल ज़रूर होते हैं, ताकि उससे वो सीखे कुछ, कहाँ पे हमने गलती किया, फिर वो असफल नहीं होते। अगर आप बहुत ब्रांडिंग करना चाहते हैं, अपना ब्रांड खोलना चाहते हैं, तो ये सारे साइन आपके हाथ में होने चाहिए। चलिए, बुध हो गया, थंब अच्छा हो गया। अब आइए सूर्य। सूर्य की जो रेखा होती है ना, ये देखिए, ये लाइफ लाइन है, ये mind line है। सूर्य की रेखा एकदम से नीचे तक होनी चाहिए, है ना। ये luck line से टच करे तो ये दी बेस्ट कॉम्बिनेशन, अगर नहीं भी करे तो आप कम से कम आपका यहाँ थंब इस तरह से आप देखेंगे तो यहाँ पे होनी चाहिए। देखिए एज भी बहुत बड़ा मैटर करता है, तो 28 के एज में ही ऐसे लोग सफल होना शुरू हो जाते हैं, शुरुआत हो जाता है। तो हर चीज़ का एक एज होता है, आप एज पे कोई चीज़ शुरू करेंगे तो ज़्यादा बेहतर। हालांकि आजकल हम लोग बोलते हैं कि एज मैटर नहीं करता है, लेकिन एज मैटर करता है, है ना। हर चीज़ का एक एक्सपायरी डेट होता है, तो आप जब इस तरह से करेंगे तो ये आपको अर्ली एज में शुरू करेगा, जो कि आप अपने बिजनेस को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, उसको इम्प्लीमेंट भी सही से कर सकते हैं और मार्केट में क्या चल रहा है नहीं चल रहा है उसमें सही से आप लॉजिक तर्क वितर्क कर सकते हैं। तो ये चीज़ हो गया, ठीक है। अब देखिए इसमें तीसरा चीज़ क्या होना चाहिए, शनि तो अच्छा होना चाहिए। शनि पे भाग्य रेखा हो तो भी अच्छा है, नहीं हो तो भी अच्छा, कोई दिक्कत नहीं है। भाग्य की उतनी ज़्यादा जरूरत होती नहीं है, जब हम मेहनत करते हैं ना, वैसे भी स्क्वायरी हैंड हो जाए, मैं क्या बोल रही हूँ, एयर एलिमेंट, एयर एलिमेंट वाले जातक लोग भाग्य पे ज़्यादा भरोसा नहीं करते हैं, वो अपनी किस्मत अपने हाथ से बनाते हैं, यानी कि अपनी किस्मत जो खुद ही लिखते हैं। मेहनती इतने ज़्यादा होते हैं, लॉजिकली, मेंटली, फिजिकली तीनों तरीके से ये लोग काम करते हैं, दिन रात कभी भी काम करते हैं, एक जगह से टिक के नहीं बैठते हैं, हमेशा इन्हें खोज करना है, रिसर्च करना है, सर्च करना है, इस टाइप के होते हैं। तो इसमें कोई मतलब वो बनता नहीं है। तो भाग्य रेखा हो तो सोने पे सुहागा, ना हो तो भी अच्छी बात है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे यब का साइन हो, अगर यब का साइन है तो मल्टी मिलीनियर तो बनना ही बनना है व्यापार में। अगर ये सारे साइन है आप व्यापार कीजिए, उस पर ये साइन हो जाए यब का साइन दी बेस्ट। केतु अच्छा हो, केतु पे फिश हो, केतु उभरा हुआ, केतु अच्छा हो, तो ये व्यापार जो आप ना देश विदेश में भी कर सकते हैं, मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट का इंटरनेशनल काम भी आप कर सकते हैं। राहु अच्छा हो तो आपको विदेशों से बहुत ज़्यादा लाभ होगा। चंद्र अच्छा हो तो बाहरी लोग सपोर्ट करेंगे, बाहरी लोग के कारण ऑर्डर आएगा, आपको बहुत सारा काम होगा, ठीक है। तो मेन जो मुख्य मुख्य देखना है, आप इन सभी चीज़ों को आप देख सकते हैं तो आप सफल व्यापारी हो सकते हैं। आप बोलेंगे आप व्यापार रेखा के बारे में तो आपने बताया ही नहीं, तो व्यापार रेखा देखिए मनी ट्रायंगल जिसको हम लोग बोलते हैं, तो व्यापार अगर नहीं भी है ना तो ऐसे जातक जैसे ही व्यापार शुरू करेंगे तो मैं आपको लिख के देती हूँ, हाथ की रेखाएं हर छः महीने में बदलती है, माइनर लाइनें जो है हर छः महीने में बदलती है। जो प्राइमरी लाइनें हैं जैसे आपका जीवन रेखा हो गया, मस्तिष्क रेखा हो गया, heart line हो गया, हृदय रेखा हो गया, ये तीनों रेखाएं नहीं बदलती। बहुत ऐसे आपने कोई कांड कर दिया है तभी वो रेखा बदल सकती है, या फिर बहुत अच्छा काम कर दिया तभी वो रेखा बदल सकती है, बट माइनर लाइनें है ना बदलते रहती है। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा। ये जो सूर्य रेखा है, ये बुध रेखा है, ये शनि रेखा है, ये माइनर लाइन के सेकेंडरी लाइन भी नहीं, एकदम माइनर लाइन के श्रेणी में आता है। तो ये रेखाएं बदलती रहती है। आज आप व्यापार शुरू करें, तन मन धन से व्यापार शुरू करना शुरू करें, आप छः महीने में मेरी गारंटी है कि वो रेखाएं आएगी ही आएगी। अगर वो रेखाएं आ रही है तो इट मीन्स आप सही मार्ग पे जा रहे हैं, आपका व्यापार सफल होना ही होना है। अगर वो रेखाएं नहीं आ रही है, उस रेखाएं में दोष उत्पन्न हो रहा है, तो आप गलत मार्ग पे जा रहे हैं, कुछ ना कुछ तो मिस्टेक कर रहे हैं। अपने लाइफ को देखिए, अपने काम को देखिए, थोड़ा सा एनालिसिस कीजिए, कहीं ना कहीं गलती हो रही है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है, जिसको कि हम लोग मनी ट्रायंगल बोलते हैं। तो ये हो तो भी अच्छा हो, नहीं हो तो आ जाएगा, लेकिन अगर आप व्यापारी हैं तो होगा ही होगा। अगर दिमाग में चल रहा है ना, क्योंकि मैं आपको क्या बोलती हूँ, आपका दिमाग का मिरर है, आपका माइंड का मिरर है आपका हाथ, तो जस्ट लाइक आपका मिरर का काम करता है। आपके दिमाग में चल रहा है व्यापार, तो आप जॉब भी कर रहे हैं तो आपके हाथ में व्यापार का रेखा आ जाएगा, यानी कि मनी ट्रायंगल आ ही जाता है। अगर नहीं आया है तो इट मीन्स आपका मन नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप सिचुएशन को देख के देख के देखा देखी देख के वो ज़्यादा कमा रहा है, वो ज़्यादा कमा रहा है, तो हम भी कमा ले, ये वाला कहानी हो जाता है। अगर है तो डेफिनेटली आपके दिमाग में चल रहा है और वो काम करेंगे ही करेंगे, आज करें कल करें, आप करेंगे ही करेंगे। तो इस तरह से कुछ बातें थी जो कि आपके हाथ में है, तो डेफिनेटली आप सफल व्यापारी हो सकते हैं और बहुत अच्छा अपने ब्रांड को ब्रांडिंग करके आप सेल कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं, आप किसी को एडवाइस भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आप कर सकते हैं। तो आई थिंक आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पुराने तो शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।